अब डॉक्स की बहुत से ब्रीट्स होती है बहुत बार जब भी हम लोगों को डॉग लेना होता है तो हम लोग कन्फ्यूज हो जाते है कि कौन सा डॉग ले या फिर कौन से डॉग ब्रीड ले जो हम लोगों को सूट करें सो हम लोगों ने डॉग को अलग-अलग केटिगरी में डिवाइड कर लिया है सो लेट्स बिगिन हमारी फरस्ट केटिगरी आती है डॉग्स वर नूबीज परस्ट इम डॉग पाल रहे है उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि वह कौन सा डॉग ब्रीड ले जो उनसे यह हैंडल भी हो जाए एंड फैमिली फ्रेंडली भी हो जाते है जो फरस्ट इम डॉग उनर के लिए ज्यादा दिक्कत नहीं होगी हमारी नेक्स केटिगरी आती है गार्ड डॉग अब जिनका परपस गार्डिंग का होता है जैसे फार्म की गार्डिंग हो या फिर फार्म लेने चाहिए जो की तीन ब्रीट्स में हैं फरस्ट है रॉट्विलर सेकंड जर्मन शेफर्ड या फिर डॉबर मैं बेसिकली यह ब्रीट गार्डिंग परपस के लिए ही यूज होती है हमारी नेक्स केटिगरी आती है फैमिली फ्रेंडली डॉग अगर आपकी फैमिली में लेबराडर रेट्रिवर एंड गॉल्डन रेट्रिवर यह तो सबसे अच्छी ब्रीड है बट अगर आप इनके साइस से थोड़ा बड़ा लगता है तो आपके लिए बीगल भी एक अच्छा उप्शन है इसके अलावा दिये गए सारे डॉग्स फैमिली डॉग्स है हमारी कम स्पेस में रहना पसंद है अगर आप अपाटमेंट में रहते हैं तो आप ले सकते हैं पग या फिर चुआवा लेकिन एक मिनिट अगर आप चुआवा लेना चाहते हैं तो एक बार और सोच लीजिए विकॉज यह बहुत जादा एक्टिव होते हैं हमारी अगली डॉक चाहिए तो आपके लिए जैक रसल भी एक बड़ी ऑप्शन है जो रनिंग के लिए काफी यूसफूल है हमारी नेक्स केटेगरी आती है लैप डॉक दिन भर के हाड़ वर्क के बाद जब हम लोग सोफे पे बैट कर मूवी देखते हैं और आपको ऐसा अगर कोई चा बड़ रहे हो सोफे पे बैट कर हमारी नेक्स केटेगरी आती है डॉक फॉर सीनियर्स अगर आप अपने दादा को या फिर अपने किसी बुजूर्ग रिष्टेदार को डॉक गिफ्ट करना चाहते या तो अगर आप रिटायर्ड है एंड कोई नया मेंबर होती है हमारे नेक्स केटेगरी आती है डॉक फॉर बीजी परसंस बहुत से लोग खुद को रोक लेते हैं डॉक लेने से क्योंकि वह जादा तर घर के बाहर रहते हैं वैसे तो डॉग एक सोशल एलीमल है फिर भी ऐसी ब्रीड है जिने घर पर अकिला रहना जादा पसंद ह अगर आपका भी ऐसा ही बीजी लाइफस्टाइल है तो आप ले सकते है शारपी या फिर पैशे ठाओं मगर आपको उन्हें दिन में थोड़ा वक्त देना जरूरी है अगर आप ये भी नहीं दे सकते तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप डॉग ना ले या इससे बह जनकारी की और ज़रूरत है सो जुड़े रहिए वन्स अगेन थैंक्स करो करा अपकर में अपकर साइब है रहिआ है जोगर कि रहुंगा है कि ये मैं चया जापक्त प्स नहीं देगे है तो में दो झाल झाल